दोस्तों इंडियन कोस्ट गार्ड की तरफ से एक नोटिफिकेशन आया है, इसका ऑनलाइन फॉर्म भी फिलअप हो रहा है। अगर आप इसके लिए इंटरेस्टेड हैं, इंडियन कोस्ट गार्ड की तरफ से आप जॉब करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। एक यहाँ पर फॉर्म आया हुआ है जो कि जीडी और यहाँ पर डोमेस्टिक ब्रांच दो दो तरह के फॉर्म को यहाँ पर फिलअप किया जा रहा है। अगर आप इसका फॉर्म फिलअप करना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों इस वीडियो में हम आपको पूरी जानकारी बताएंगे कि स्टेप बाय स्टेप कैसे इसका फॉर्म फिलअप किया जाता है। डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा, लिंक के माध्यम से आपको वेबसाइट पर आ जाना है। सबसे पहले मैं यहाँ पर आपको बता दूं कि यह क्वालिफिकेशन, इसका क्वालिफिकेशन आप यहाँ पर टेंथ और ट्वेल्थ दोनों पर यहाँ पर फिलअप कर सकते हैं। दोनों के बारे में जानकारी आपको Online Process डॉट कॉम इस वेबसाइट पर आपको मिल जाएगी। तो आप यहाँ पर जाकर के पूरा नोटिफिकेशन को रीड कर सकते हैं यहाँ से Online Process डॉट कॉम से। तो डायरेक्ट हम यहाँ पर ऑनलाइन अप्लाई करने के बारे में बताएंगे, क्योंकि दोस्तों यह वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबा हो जाएगा। तो आप यहाँ पर Online Process डॉट कॉम पर आके लेटेस्ट जॉब वाले सेक्शन में आकर के आप अपना नोटिफिकेशन को रीड कर सकते हैं। तो चलिए डायरेक्ट हम वेबसाइट पर चलते हैं और ऑनलाइन करने का हम आपको पूरा प्रोसेस बता देते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा, लिंक के माध्यम से आपको इस वेबसाइट पर आ जाना है। इस वेबसाइट पर आने के बाद सबसे पहले आपको यहाँ पर आईडी और पासवर्ड बनाना होगा। आईडी और पासवर्ड बनाने के लिए क्रिएट अकाउंट पर आपको क्लिक करना होगा। यहाँ पर आपको अपना फुल नेम यहाँ पर फिलअप करना है। फुल नेम फिलअप करने के बाद आपको फादर का नाम यहाँ पर फिलअप करना है। फादर का नाम यहाँ पर फिलअप करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना यहाँ पर मदर का नाम फिलअप करना होगा। उसने के बाद यहाँ पर नेशनलिटी सेलेक्ट करना होगा इंडियन, उसके बाद जेंडर मेल फीमेल सेलेक्ट करना होगा, ईमेल आईडी डालना होगा। ईमेल आईडी डालने के बाद यहाँ पर दोस्तों आपको confirm email ID same to same उसी तरह का यहाँ पर फिल करने फिल करना होगा। फिल करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर आप नीचे मोबाइल नंबर को फिल करना होगा। मोबाइल नंबर फिल करने के बाद जनरेट ओटीपी पर क्लिक करना होगा। जनरेट ओटीपी पर क्लिक करने के बाद आपने जो ईमेल आईडी दिया है ईमेल पर ओटीपी जाएगा और मोबाइल नंबर जो दिएंगे उस मोबाइल पर भी ओटीपी जाएगा। दोनों का ओटीपी यहाँ पर फिलअप करना है और सबमिट पर आपको क्लिक कर लेना है। मैंने यहाँ पर ओटीपी डाल करके सबमिट किया तो सबमिट हो चुका है मेरा, यहाँ पर साइन अप सक्सेसफुली हो चुका है। एक चीज़ और मैं यहाँ पर आपको बता देना चाहता हूँ, अगर मोबाइल पर ओटीपी नहीं आ रहा तो मेल पर जो ओटीपी आया इस तरह से इस मेल वाले ओटीपी को यहाँ पर फिल करके आप आगे बढ़ सकते हैं। तो मेरा यहाँ पर आईडी और पासवर्ड आ चुका है, मेल पर मेरा आईडी पासवर्ड आया होगा। तो सिंपली हम अपना ईमेल आईडी जो डाला था ईमेल आईडी को हम यहाँ पर फिल कर लेंगे। ईमेल आईडी फिल करने को पासवर्ड जो आया था वो पासवर्ड फिल करेंगे, कैप्चा को फिलअप करेंगे, लॉगिन पर हम क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर दोस्तों लॉगिन पर क्लिक करने के बाद अब हमें एक नया पासवर्ड बनाने के लिए दिया जा रहा है। तो मैं यहाँ पर अपना एक नया पासवर्ड बना लेता हूँ ताकि यहाँ पर मैं अपना लॉगिन कर पाऊँ। तो दोस्तों यहाँ पर पासवर्ड बनाने के लिए आपको एक अल्फ़ा न्यूमेरिकल यहाँ पर पासवर्ड बनाना होगा ताकि आप अपना पासवर्ड सेफली रख पाएँ। तो यहाँ पर दोस्तों अल्फ़ा न्यूमेरिकल का मतलब होता है एक first letter first letter capital, जैसे कि ए बी सी। यहाँ पर मैं फर्स्ट कैपिटल डाला हूँ, ए बी सी डाल करके एट द रेट एक सिंबल डालना होगा, एक दो तीन चार पाँच ऐसे करके कोई एक नंबर डालना होगा। तो मैं इसी तरह से एक पासवर्ड रीसेट कर लिया। पासवर्ड रीसेट करने के बाद फिर से मेरा यहाँ पर लॉगिन पेज ओपन हो गया है। मेरा यहाँ पर पूरा डैशबोर्ड ओपन हो चुका है। अब यहाँ पर सबसे पहले इंट्रोडक्शन आपको देख लेना है। इंट्रोडक्शन पर आना है, नीचे नीचे आने के बाद I agree पर क्लिक करना है, सबमिट पर आपको क्लिक कर लेना है। सबमिट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपका यहाँ पर अब आ जाएगा पर्सनल डिटेल फॉर्म को फिलअप करने के लिए। यहाँ पर थोड़ा सा स्क्रॉलिंग करेंगे, यहाँ पर टाइम लगेगा और आपका पूरा डिटेल आएगा। अब यहाँ पर दोस्तों आपको अपना सेकेंडरी ईमेल आईडी डालना है, ये कोई ज़रूरी नहीं है सेकेंडरी ईमेल आईडी डालना। यहाँ पर मोबाइल नंबर भी आप सेकेंडरी डाल सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है ऐसे सेकेंडरी ईमेल आईडी डालना। अब यहाँ पर मैरिड अनमैरिड आपको सेलेक्ट कर लेना है। अगर आप मैरिड है तो मैरिड सेलेक्ट कीजिएगा, अनमैरिड है तो अनमैरिड। अब यहाँ पर नीचे आपको आपको आधार नंबर फिलअप करना है, ये कोई ज़रूरी नहीं है फिलअप करना क्योंकि ऑप्शनल दिया गया है। नीचे यहाँ पर आपको आइडेंटिटी प्रूफ में आधार नंबर सेलेक्ट कर सकते हैं या फिर कोई और सेलेक्ट कर सकते हैं, उसका नंबर यहाँ पर फिलअप करना है। नीचे आएगा, नीचे दोस्तों आपको यहाँ पर आपका पूरा डिटेल फिलअप करना है। पूरा डिटेल में दोस्तों आपको यहाँ पर जैसे कि यहाँ पर आपको शो कर रहा है पहचान चिन्ह, पहचान चिन्ह में आपको यहाँ पर पहचान चिन्ह एक कट मार्क डाल देना है। अगर आपका कोई मोल मार्क है तो मोल मार्क भी डाल सकते हैं। कैटेगरी सेलेक्ट करना है, एस सी एस टी जो भी होंगे, S C S T O B C select कीजिएगा तो आपको उसका कास्ट सर्टिफिकेट का इशू डेट, कहाँ से कास्ट सर्टिफिकेट इशू हुआ था ये यहाँ पर फिल करना होगा। अगर जनरल से बिलोंग कीजिएगा तो जनरल में यहाँ पर कोई डिटेल नहीं सेलेक्ट करना है। डेट ऑफ बर्थ आपको सेलेक्ट करना है कि आपका डेट ऑफ बर्थ कितना है, जितना भी आपका डेट ऑफ बर्थ होगा वो सेलेक्ट कर लेना है। डेट ऑफ बर्थ का प्रूफ आपको डालना है, बर्थ सर्टिफिकेट या फिर टेंथ का मार्कशीट वो यहाँ पर चूज कर लेना है। यहाँ पर चूज करने के बाद अब आपसे पूछा जा रहा है कि आप एम्प्लॉय हैं या फिर अनएम्प्लॉय। अनएम्प्लॉय मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब यहाँ पर आईडी प्रूफ और अपना डेट ऑफ बर्थ का प्रूफ सेलेक्ट करना है, तो आईडी प्रूफ और डेट ऑफ बर्थ का प्रूफ मैं यहाँ पर अपलोड करूँगा। सेव एंड कंटिन्यू पर मैं क्लिक कर लूँगा। तो मैं यहाँ पर अपना सारा डिटेल मैंने सेव सेव कर लिया। सेव एंड कंटिन्यू पर मैं क्लिक कर लेता हूँ। सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। जैसे कि अगर आप डोमेस्टिक ब्रांच यानी डीबी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो डीबी, अगर जीडी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं जीडी। डीबी में यहाँ पर दोस्तों आपका टेंथ का पास होना चाहिए और यहाँ पर जीडी यानी जनरल ड्यूटी में आपको यहाँ पर टेन प्लस टू यानी इंटर पास होना चाहिए मैथ एंड फिजिक्स से। यांत्रिक के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो उसके लिए अलग क्वालिफिकेशन है। अब यहाँ पर मैं जीडी के लिए आवेदन करना चाहता हूँ तो जीडी पर सेलेक्ट करूँगा। अगर आप डीबी के लिए आवेदन करना चाहते हैं टेंथ पास पर आप आवेदन कर सकते हैं। सेव सेव एंड कंटिन्यू पर मैं क्लिक करूँगा। सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद ओके पर आपको क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पर आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन का डिटेल यहाँ पर फिलअप करने के लिए बोला जाएगा। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर मैं यहाँ पर जीडी सेलेक्ट किया हो तो जीडी में टेन प्लस और ट्वेल्व है, यहाँ पर टेंथ और ट्वेल्थ दोनों का अपलोड करना है। तो टेंथ का मैं यहाँ पर सबसे पहले आपको डिटेल अपलोड कर लेता हूँ। सबसे पहले टेंथ पास है तो यहाँ पर यस, उसके बाद बोर्ड का नाम चूज करना है। बोर्ड का नाम चूज करने के बाद आपको यहाँ पर सर्टिफिकेट नंबर फिलअप कर लेना है। सर्टिफिकेट नंबर फिलअप करने के बाद चूज करना है कि आपका परसेंटेज है या फिर ग्रेड है या फिर सीजीपीए। तो मैं यहाँ पर परसेंटेज सेलेक्ट कर लेता हूँ, पासिंग ईयर मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ कि कब अब मैंने यहाँ पर टेंथ क्लास पास किया था। उसके बाद दोस्तों आपसे पूछा जा रहा है कि आप यहाँ पर आपके पास कोई एडिशनल यहाँ पर मार्कशीट है या फिर नहीं। अगर एडिशनल मार्कशीट है तो यहाँ पर यस कीजिएगा, नहीं तो नो पर सेलेक्ट कीजिएगा। नो पर सेलेक्ट करने के बाद नीचे आइएगा, नीचे यहाँ पर हर सब्जेक्ट का यहाँ पर आपको मार्क्स फिलअप करना है, जैसे Hindi, English, math, physics, math, उसके बाद साइंस, सोशल साइंस, ऐसे करके आपको यहाँ पर पूरा मार्क्स यहाँ पर फिलअप करना है। तो आपको पूरा मार्क्स यहाँ पर फिलअप कर लेना है, जैसे कि मैथमेटिक में कितना मार्क्स आया था, कितना मार्क्स का था, उसके बाद नीचे यहाँ पर सेलेक्ट करना है साइंस में आपका कितना मार्क्स का था, कितना मार्क्स आया था, ये यहाँ पर आपको फिल करना है। इसी तरीके से दोस्तों आपको हर सब्जेक्ट का जो भी मैट्रिक में सब्जेक्ट होगा वो सब्जेक्ट का आपको यहाँ पर फिलअप करना है। फिलअप करने के बाद यहाँ पर सेव एंड कंटिन्यू पर आपको क्लिक कर लेना है। सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको ओके पर क्लिक कर लेना है। ओके पर क्लिक करने के बाद आ जाना है ट्वेल्थ वाले डिटेल में, ट्वेल्थ वाले पर क्लिक करना है। ट्वेल्थ वाले पर क्लिक करने के बाद अब सेम टू सेम उसी तरह से ट्वेल्थ का भी डिटेल यहाँ पर अपलोड करना है। जैसे ट्वेल्थ पास हैं तो यहाँ पर यस कीजिएगा, किस बोर्ड से पास हुए हैं ये यहाँ पर सेलेक्ट करना है, सर्टिफिकेट नंबर क्या है ये यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि आपका परसेंटेज है या फिर सीजीपीए ग्रेड है, ये आपको सेलेक्ट करना है। परसेंटेज पे मैं सेलेक्ट कर लिया हूँ। पासिंग ईयर मेरा क्या है वो मैं फिलअप कर लूँगा। अदर कोई आपके पास मार्कशीट है तो यहाँ पर यस कीजिएगा, नहीं तो नो पर आपको सेलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पर सेम टू सेम उसी तरह से फिजिक्स और केमिस्ट्री का यहाँ पर जरूरी है, मैं यहाँ पर मार्क्स डालना है तो मैं यहाँ पर फिजिक्स और केमिस्ट्री का मार्क्स डालूंगा। मार्क्स डालने के बाद सेव एंड कंटिन्यू पर मैं क्लिक कर लूँगा। सारा डिटेल फिलअप करने के बाद सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर ओके पर आपको क्लिक कर लेना है। ओके पर क्लिक करने के बाद दोस्तों अब यहाँ पर आ जाता है आपका एडिशनल, यहाँ पर एड्रेस का डिटेल पूछा जाएगा, यानी कम्युनिकेशन डिटेल। एड्रेस डिटेल में आपको यहाँ पर सन ऑफ करके यहाँ पर फिलअप कर लेना है। सन ऑफ सन ऑफ करके फिलअप कीजिएगा। विलेज पोस्ट यहाँ पर आप डाल लीजिएगा। विलेज पोस्ट डालने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर अपना सारा डिटेल जैसे पोस्ट ऑफिस, पिन कोड, ये सब आपको सेलेक्ट करना है। अगर करेंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस दोनों सेम है तो यहाँ पर आपको टिक लगा लेना है। टिक लगाने के बाद नीचे आना है। नीचे डोमिसाइल स्टेट आपको सेलेक्ट करना है कि आप किस स्टेट से बिलोंग करते हैं। ये सेलेक्ट करने के बाद सेव एंड कंटिन्यू पर आपको क्लिक करना है। सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद आपका डिटेल सेव हो जाएगा। अब यहाँ पर एडिशनल डिटेल पूछा जा रहा है कि अगर आपके पास एनसीसी का ग्रेड ए बी सी का सर्टिफिकेट है तो यहाँ पर यस कीजिए, नहीं तो नो। सैनिक स्कूल से पास किए हुए तो यस कीजिए, नहीं तो नो। तो इसी तरह से आप यहाँ पर अपना सारा डिटेल पढ़ लीजिएगा। उसके बाद यस नो सेलेक्ट कर लीजिएगा। अगर स्विमिंग आता है तो यस कीजिए, नहीं तो नो। उसके बाद दोस्तों इसी तरीके से आपको यहाँ पर यस नो कर लेना है। मैं यहाँ पर सब में नो कर लेता हूँ। आप यहाँ पर यहाँ एक बार पढ़ लीजिएगा, पढ़ने के बाद ही यहाँ पर यस नो कीजिएगा। तो मैं यहाँ पर सब में देख करके अपने हिसाब से फिल कर लेता हूँ। नो नो मैंने यहाँ पर सब में सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पर कोर्ट कोर्ट के बारे में पूछा जा रहा है, यानी कि आपका कोई क्रिमिनल केस है या फिर नहीं। अगर है तो यहाँ पर यस कीजिए, नहीं तो नो। यहाँ पर मैं सारे में यहाँ पर नो पर मैं सेलेक्ट करूँगा। यहाँ पर नो पर सेलेक्ट करने के बाद सेव एंड कंटिन्यू पर आपको फिर से क्लिक कर लेना है।
सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद डिटेल यहाँ पर सेव हो जाता है। अब यहाँ पर दोस्तों आ जाएगा आपका एडिशनल डिटेल यहाँ पर फोटो और सिग्नेचर अपलोड करने के लिए। फोटो सिग्नेचर जैसे ही दोस्तों आप यहाँ पर चूज कीजिएगा तो आपको दोस्तों यहाँ पर फोटो में आपका यहाँ पर रीनेम करके फ़ोटो आपको अपलोड करना होगा। मैं यहाँ पर आपको दिखला देता हूँ कि किस तरह से आपको यहाँ पर रीनेम करना होगा। जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पर चूज कीजिएगा आप अपना फ़ोटो, आप यहाँ पर फोटो में आपको यहाँ पर सबसे पहले आपका नाम और डेट ऑफ फोटो आपका मेंशन होना चाहिए। आप कंप्यूटर से लिखा हो या फिर सिलेट से लिखा हो, ये चीज़ होना चाहिए। सिग्नेचर आपको यहाँ पर इस पर अपलोड करना है, थंब इंप्रेशन अपलोड करना है। अभी दोस्तों जैसे मैं यहाँ पर एक कोई फ़ोटो सेलेक्ट कर लेता हूँ तो फ़ोटो सेलेक्ट करने के बाद आपका फाइल नेम जो होता है वो यहाँ पर ये रहना चाहिए। ये रहेगा तभी दोस्तों यहाँ पर आपका फाइल नेम आएगा और फ़ोटो अपलोड होगा, नहीं तो आपका फ़ोटो अपलोड नहीं हो पाएगा। तो मैं चलिए इसको रीनेम कर लेता हूँ। रीनेम करके मैं यहाँ पर एक फ़ोटो आपको अपलोड करके दिखलाता हूँ। यहाँ पर दोस्तों मैं अपना रीनेम कर लिया। रीनेम करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर मेरा फ़ोटो रीनेम हो चुका है। मैं इसे अपलोड कर लेता हूँ। अपलोड करने के बाद आपको यहाँ पर सिग्नेचर को भी आपको अपलोड कर लेना है। सिग्नेचर के आपको यहाँ पर देख सकते हैं फ़ोटो आपको यहाँ अपलोड हो चुका है। नीचे स्क्रॉल कीजिएगा और आपको यहाँ पर सेव एंड कंटिन्यू पर आपको क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको अपना फ़ोटो को सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद सबमिट पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर सिग्नेचर को आपको सेम टू सेम इसी तरीके से अपलोड करना है। सिग्नेचर अपलोड करने के बाद थंब इंप्रेशन भी मैंने यहाँ पर अपलोड कर लिया। सेव पर मैं क्लिक कर लेता हूँ। सेव पर क्लिक करने के बाद दोस्तों अब यहाँ पर एग्जाम प्रेफरेंस यहाँ पर सेलेक्ट करने के लिए बोला जा रहा है कि आपको यहाँ पर सबसे पहले पूछा जा रहा है कि आपके नज़दीकी में कोई यहाँ पर एग्जाम सिटी है या फिर नहीं। अगर है तीस किलोमीटर के अंदर में तो यहाँ पर यस कीजिए, नहीं तो आपको यहाँ पर आपको नो पर सेलेक्ट करना है। नो पर सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आप अपना सिटी प्रेफरेंस सेलेक्ट कर लीजिएगा, जो भी आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। तो मैं जल्दी चलिए जल्दी जल्दी से यहाँ पर मैं अपना एक सिटी प्रेफरेंस है यहाँ पर पाँचों में सेलेक्ट कर लेता हूँ। मैंने यहाँ पर अपना सिटी प्रेफरेंस सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पर स्टेज टू के लिए हमारा यहाँ पर सिटी प्रेफरेंस पूछा जा रहा है, तो मैं यहाँ पर स्टेज टू के लिए यहाँ पर टू के लिए मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। जो जो यहाँ पर हमसे पूछा जा रहा है मैं यहाँ पर फिलअप कर लूँगा। आपको अपने जोन के हिसाब से फिलअप कर लेना है। मैंने यहाँ पर अपना सिटी प्रेफरेंस सेव कर लिया है, फिलअप करके सेव पर क्लिक कर लिया। यहाँ पर मेरा सिटी प्रेफरेंस भी सेव हो चुका है। अब नीचे स्क्रॉल करना है, यहाँ पर आपको पूरा डिटेल को मिला लेना है कि आपका सारा डिटेल सही है या फिर गलत है। यहाँ पर सारा डिटेल अगर सही है तो यहाँ पर नीचे आना है, नीचे यहाँ पर पूरा आपको देख लेना है। पूरा देखने के बाद नीचे आना है, प्लेस यहाँ पर डालना है। आपका सिटी में यहाँ पर प्लेस जो भी होगा, नज़दीकी प्लेस यहाँ पर सिटी, वो यहाँ पर आपको डाल लेना है। डालने के बाद सबको I agree पर क्लिक करना है। जितना भी यहाँ पर शो करेगा सबको आपको I agree पर क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको प्रिंट प्रीव्यू पर क्लिक करना है, आपको प्रिंट प्रीव्यू देख लेना है। तभी दोस्तों यहाँ पर ये जो यस नो हो रहा है तभी आपका होगा, नहीं तो नहीं हो पाएगा। तो अब यहाँ पर आपको सब में यस पर क्लिक करना है।
मैंने यहाँ पर सब में यस पर सिलेक्ट कर लिया है। अब यहाँ पर सेव एंड कंटिन्यू पर मैं क्लिक कर लेता हूँ। एक बार डिटेल को फिर से मिला लेता हूँ। यहाँ पर सब में I agree फिर से क्लिक करना है। ऊपर में भी जो दो दिया गया है उसमें भी दोस्तों आपको I agree पर क्लिक करना है। I agree पर क्लिक करने के बाद नीचे आना है, नीचे से कंफर्म एंड डिटेल पर क्लिक करना है। कंफर्म डिटेल पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर मेरा कुछ समथिंग वेंट रॉन्ग किया है। अब यहाँ पर मैंने मैं फाइनल सबमिट कर लेता हूँ। फाइनल सबमिट पर मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पर मेरा फाइनल सबमिट हो चुका है। अब यहाँ पर प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म पर क्लिक कीजिएगा तो आपका एप्लीकेशन फॉर्म दिख जाएगा। अगर पेमेंट करना रहेगा तो आप पेमेंट भी कर सकते हैं। जनरल ओबीसी से रहेंगे तो आपको यहाँ पर पेमेंट करना पड़ सकता है। तो मैं यहाँ पर अपना प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म पर क्लिक करके प्रिंट कर लूँगा। यही थी छोटी सी अपडेट दोस्तों। आपको इस वीडियो में कोई प्रॉब्लम हो तो आप हमें कमेंट कीजिएगा। अभी फाइनल प्रिंट आउट निकलने में प्रॉब्लम आ रही है तो आप बाद में यहाँ पर लॉगिन कीजिएगा आईडी पासवर्ड को और प्रिंट आउट निकाल लीजिएगा।